नमस्कार, पॉडकास्ट की दुनिया में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। एक लंबे अंतराल के बाद हम फिर से पॉडकास्ट में हैं और इस पॉडकास्ट में हमारे साथ हमारे तीन साथी मौजूद हैं। उन सबसे आपका परिचय करवाऊंगा, लेकिन उससे पहले आज आप सबको स्वतंत्रता दिवस की, आज़ादी के जो सतहत्तर साल पूरे हो गए, उसकी बहुत सारी शुभकामनाएं, बधाई देता हूं। और इसी पर आज चर्चा हम करेंगे। हम समझना चाहते हैं कि आखिर आज़ादी क्या, आज जब हम आज़ादी का जश्न मना रहे हैं तो कब आज़ादी मिली, ये चर्चा क्यों आज हम कर रहे हैं? इसलिए कर रहे हैं क्योंकि बार बार पिछले दस साल में, ग्यारह साल में ये चर्चा खूब हुई कि आज़ादी तो चौदह के बाद मिली, यानी दो हज़ार चौदह के बाद मिली। कई बार चर्चा ये होती है कि पहले की सरकारों ने उस ढंग का काम ही नहीं किया कि देश आज़ादी का जश्न ठीक से मना पाए, देश के जो नागरिक हैं, जनता जो है देश की, वो सुखी संपन्न रहे, उसकी जो मूलभूत सुविधाएं हैं वो पूर्ण हो पाई या नहीं। बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे सवाल हैं और इन सवालों का जवाब ढूंढने की आज हम कोशिश करते हैं। मेरे दाहिने साइड समीरात्मज मिश्र जी हैं। समीरात्मज जी, आपका स्वागत है। हमारे साथ बाएं साइड में दो हमारे साथी हैं, प्रशांत टंडन जी और अतुल सिन्हा जी। आप सब परिचित हैं, समीरात्मज जी से भी परिचित हैं, अतुल जी से भी परिचित हैं और प्रशांत टंडन जी से भी परिचित हैं। प्रशांत जी, सबसे पहले आपके पास ही आना चाहता हूँ और हम लोग एक चर्चा पॉडकास्ट में ऐसे भी हम जब चर्चा करते हैं तो थोड़ा अनौपचारिक चर्चा ही होती है। और आज जब हम ये जश्न मना रहे हैं, अठहत्तर साल होने मतलब हो गए, आज हो रहे हैं, अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस है, और ऐसे में ये सवाल कई बार कई मंच से उठाए जाते हैं, पूछे जाते हैं प्रशांत जी, कि आज़ादी तो हमें आज तक मिली ही नहीं थी, दो हज़ार चौदह के बाद आज़ादी मिली और उसके बाद हम खुले में सांस ले पा रहे हैं, हमारा देश काफ़ी डेवलप कर गया, विकास की गति जो है वो काफ़ी तीव्र हो गई।
अठहत्तरवां। जी जी।
दो हज़ार सैंतालीस का जिक्र अब आ रहा है जिसमें ये कहा जा रहा है कि उस समय हम विकसित भारत हो जाएंगे। ये सारी बातें, क्या पिछली सरकारों ने विकसित भारत का सपना नहीं देखा था? क्या पिछली सरकारों ने देश को उस मुकाम तक पहुंचाने की कोशिश नहीं की? मैं पिछली सरकार से मतलब आ, मोदी जी की सरकार से पहले की सरकारों की बात कर रहा हूं। क्या वो उन लोगों ने, उन सरकारों ने देश को उस राह पर ले जाने की कोशिश नहीं की? ये सारे सवाल आज तो उठाने चाहिए, बात किए जा करना चाहिए। इसलिए ये सवाल आपसे, अतुल जी से भी, समीर आत्मज जी से भी एक एक करके अपनी बात हम लोग रखें।
मैं आज़ादी शब्द पे आऊँगा कि आज़ादी शब्द के मायने क्या हैं और क्या हमारा हासिल है, लेकिन दो एक चीज़ें उसके पहले, क्योंकि आपने एक बड़े पर्सपेक्टिव का, बड़े कैनवास का सवाल पूछा है।
तो उसमें थोड़ा इतिहास में अगर हम जाके देखें तो दो हज़ार चौदह की जो बात आप कर रहे हैं, ये कुछ सोशल मीडिया के ट्रोल्स कहें या I T cell या ऐसे लोग ही ये सवाल उठा रहे हैं। कोई संजीदा व्यक्ति जिसको जिसने भारत को देखा है, जो भारत से प्यार करता है, जिस जो आज़ादी के आज़ादी की लड़ाई के मूल्यों को जानता है, वो ऐसी मूर्खतापूर्ण बात नहीं करेगा कि दो हज़ार चौदह के पहले आज़ादी नहीं थी। ये तो ऐसी ही हल्की फुल्की बात है। लेकिन दो हज़ार सन उन्नीस सौ सैंतालीस में जब राजीव जी आज़ादी मिली, तब उस वक़्त मैं एक दो पैमाने लेता हूँ। अनाज के मामले में हम आत्मनिर्भर नहीं थे, बाहर से गेहूं आता था। हम तो और हम सभी शायद उस दौर में पैदा हुए जब हमने सत्तर और अस्सी के दशक को भी देखा है। तो हमारी जो औसत आयु थी भारत की उस वक़्त, वो पैंतीस साल थी,
आज़ादी के समय बिल्कुल बत्तीस पैंतीस साल।
पैंतीस साल थी। हमारे पास सेना बहुत ही नाम मात्र की सेना थी। तमाम राजे रजवाड़े अलग अलग थे, देश को यूनाइट करना एक बड़ा एजेंडा था। हमारे पास यूनिवर्सिटीज़ बहुत सारी नहीं थी, मेडिकल कॉलेजेस नहीं थे, सांस्कृतिक संस्थान नहीं थे। आज़ादी जब मिली उसके बाद की सरकारों के लिए सबसे बड़ी दो प्रमुखताएं थीं। एक, भारत का जो संविधान है उसको कितना लागू कर पाते हैं, उसका एक क्रिटिकल एनालिसिस भी है जो मैं करूंगा आगे। लेकिन आ, भारत का संविधान कैसे लागू होता है, आज़ादी के मूल्य कैसे सुरक्षित रहते हैं। तो एक बड़ी उपलब्धि राजीव जी ये थी कि आज़ादी के बाद हमने संवैधानिक लोकतंत्र को लागू किया और सफलतापूर्वक लागू किया। आप देखिए कि उसी दिन, मतलब एक दिन पहले चौदह तारीख को पाकिस्तान आज़ाद हुआ। पाकिस्तान का क्या हश्र हुआ। दुनिया भर के संविधानों को अगर हम देखें तो संविधान की औसत आयु दुनिया भर में सत्रह साल है
जी।
और हम आ, सात दशक से भी ऊपर हमारा संविधान है और संविधान सुरक्षित है। ये जो संविधान की हत्या वगैरह के नारे दिए गए उन सब के बाद भी संविधान सुरक्षित है।
जी
और अभी आप बांग्लादेश में देख रहे हैं क्या हुआ, और एक दो बार नहीं, तीसरी चौथी बार वहाँ संविधान स्थगित हुआ है।
संविधान पे बड़ी चुनौती आई है। तो एक तो ये कि हमने डेमोक्रेसी जो है हमने जो बना के रखी है उसमें चुनौतियां हैं, आगे पीछे आई हैं, लेकिन कुल मिला के कि हमारा लोकतांत्रिक संवैधानिक लोकतंत्र जो है वो बना हुआ है, ये बड़ी उपलब्धि है। अठहत्तर साल जब हम बात कर रहे हैं अठहत्तरवीं आज़ादी के जश्न में। दूसरी बात जो थी कि क्या क्या उपलब्धियां थी, जो मैं कह रहा हूँ कि आप देखिए कि उस वक़्त फैक्ट्रियाँ नहीं थी, बड़े बड़े पब्लिक सेक्टर हमने बनाए, टेक्नोलॉजी दुनिया में भी उतनी नहीं थी, भारत में तो टेक्नोलॉजी में बहुत पीछे थे हम। हमने तो वो दौर देखा है जब राशन की दुकानों पे कपड़े भी आया करते थे राशन की दुकान से।
जी बिल्कुल।
अब आज उसको बैठकर आप क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं कि उस वक़्त क्यों नहीं था। उस वक़्त दुनिया में यही स्थिति थी, पूरी दुनिया एक इमर्ज हो रही थी, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की दुनिया नहीं थी वो। उस वक़्त का भारत के सामने चुनौतियाँ दूसरी थी और उन चुनौतियों को के आलोचना हो सकती है, लेकिन भारत का अगर आप देखें कि इन इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट या जो औसत आयु है आज लगभग सत्तर साल है। तो ये सत्तर साल मोदी जी ने नहीं कर दिया है, मोदी जी ने इसमें एक साल भी नहीं बढ़ाया है।
जी बिल्कुल।
मोदी जी सत्ता में आए तो उनहत्तर साल थे और आज भी उनहत्तर साल हैं। तो और उसमें आप देखिएगा कि कर्नाटका का पाँच साल आगे है, उत्तर प्रदेश का कई साल पीछे है जो राष्ट्रीय औसत है उससे।
हम्म उम्र।
ये चुनौतियां हैं, लेकिन उनके बाव उसके बावजूद हम कहेंगे कि हमारे देश की उपलब्धि तमाम केवल सरकारों की बात नहीं है, देश के वैज्ञानिकों ने, शिक्षाविदों ने, छात्रों ने, किसानों ने, मजदूरों ने, सबने मिलकर और महिलाओं ने, सबने मिलकर इस देश को यहाँ तक पहुँचाया है जहाँ आज हम हैं।
जी
इसमें बहुत चुनौतियाँ जो हम आगे चर्चा करेंगे।
बिल्कुल सही आप कह रहे हैं। और इन चुनौतियों का जब हम जिक्र कर रहे हैं तो अतुल जी आपके विचार भी इस पर ज़रूरी है। हम सब अनौपचारिक चर्चा कर रहे हैं, आप लोग बीच में अपनी बात रख भी सकते हैं। इन चुनौतियों और दो हज़ार चौदह के बाद और दो हज़ार चौदह से पहले देश विकास के राह पे क्या था या नहीं था, ये आज इन बातों को की तहकीकात करना, तह में जाना बहुत ज़रूरी है। और ये समझना भी ज़रूरी है कि हाँ, भारत जैसे बता रहे हैं प्रशांत जी कि कैसे हम यहाँ से यहाँ तक पहुँचे। आज हमारी उम्र आज़ादी के समय हमारी उम्र लगभग पैंतीस साल थी, जो उनहत्तर साल हो गई। तो इसमें योगदान किसका है? क्या इसमें नेहरू का योगदान नहीं है? ये सवाल पूछे जाते हैं, बताया जाता है कि नेहरू ने तो कुछ नहीं किया, इसलिए तो क्या नेहरू का जी
बिल्कुल बिल्कुल। नहीं नहीं नहीं, नेहरू का अ, सिर्फ नेहरू की ही बात नहीं है। नेहरू से लेकर अब तक अगर जितनी भी सरकारें आई, अ, ठीक है मोदी के पहले की भी ढेर सारी सरकारें रहीं, अ, चाहे वो इंदिरा गांधी की सरकार हो या फिर उसके बाद अ, की जो गठबंधन की जो सरकारें चली, वाजपेयी जी की सरकार हो, क्या सबने कुछ नहीं किया, ये तो कहा ही नहीं जा सकता। और ये जो भी कहता है वो बेवकूफ़ी वाली बातें ही करता है बातें ही करता है और इसको प्रचारित किया गया है ज़बरदस्ती। इसको आप पॉलिटिकल इशू कह सकते हैं, लेकिन एक सामान्य आदमी आज हम जहाँ बैठे हैं, जहाँ खड़े हैं, जिस मुकाम पे हैं, तो ऐसा तो कहना बहुत ही गलत है। और जहाँ तक उस दौर की बात अगर हम लोग याद भी करते हैं तो उस दौर में भी हम सब ने बचपन से इतनी सारी चीज़ें देखी, राजनीतिक तौर पर अपने देश को बनते हुए देखा, अलग अलग खेमों की लड़ाइयाँ देखी, लेकिन ये लोकतंत्र की एक खूबसूरती रही हमारे यहाँ हमेशा शुरू से कि सबको बोलने की पूरी आज़ादी रही, सबने अपने तरीके से अपने देश को देखा और उसके विकास के लिए ही काम किया मैक्सिमम।
जी।
आज हम राष्ट्रभक्ति या देशभक्ति की बातें करते हैं, पिछले कुछ सालों से या एक दशक से आप कह लें कि भाई राष्ट्रभक्ति का तो पैमाना ही बदल गया और राष्ट्रभक्ति की परिभाषा ही बदल गई। तो वो सारा का सारा जो एक प्रोजेक्शन है वो बदला है और आज दिखावा ज़्यादा है, जिसको कि इस सरकार ने उसमें तब्दील किया, मार्केटिंग में तब्दील कर दिया, पूरे के पूरे प्रचार तंत्र को इस सबसे पहले लेके आए कि अगर आप देशभक्त तभी हैं जब आप झंडा लेके सामने एक सेल्फी खिंचाएं और अपने मोबाइल पे उसको सोशल मीडिया पे पब्लिक करें, तभी आप देशभक्त हैं, वरना नहीं हैं, वरना बाकी आप कुछ भी करते रहें।
बाकी साल भर आप कुछ भी करते रहे।
जी।
तो ये सब जो ये जो इस तरह का परसेप्शन बनाया गया वो तो सही नहीं कहा जा सकता किसी भी स्तर पर। लेकिन जहाँ तक विकास की बात अगर हम लोग करते हैं तो विकास तो भाई देखिए राजीव जी, आज से नहीं, विकास तो शुरू से रहा।
हम्म।
चाहे शिक्षा के क्षेत्र में देखिए, चंद्रयान पे हम पहले पहुँचे, आप अंतरिक्ष में हम पहले पहुँचे, वहाँ देखिए, हाँ, राकेश शर्मा ऊपर से कह रहे हैं कि सबसे सारे जहां से अच्छा है।
अंतरिक्ष में लाइव लाइव हमने तो बचपन में देखा है कि इंदिरा गांधी राकेश शर्मा से बात कर रही हैं और वो कह रहा है कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान। ये ये लाइव तस्वीरें दूरदर्शन पर देखी थी अतुल जी हम लोगों ने।
हाँ, और आप ये देखिए कि रेलवे का नेटवर्क देखिए, सबसे एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो इतने सालों में, अब पिछले दस सालों में रेलवे की क्या हालत हो गई है सब देख रहे हैं। पूरा का एक तो मंत्रालय आपने ख़त्म कर दिया, और इससे जो देश की सबसे बड़ी जो लाइफलाइन रेलवे की जो पूरी व्यवस्था थी, जिसका इतना बड़ा नेटवर्क ऐसे तो खड़ा नहीं हो गया। तो ये सब तो जो चीज़ें हुई हुई ही, लेकिन अब अब आज की तारीख में सतहत्तर सालों के बाद अगर हम इसकी एनालिसिस करने बैठते हैं तो पिछले दस सालों का खोखलापन अपने आप सबके सामने आ जाता है। और जो मुख्य उपलब्धियां हैं वो तो अगर आप पुरानी चीज़ों को ही लें, जितने सारे प्रोग्राम्स पिछली सरकारों ने दिए, बनाए, उसको ही आगे बढ़ाने की कोशिश है और उसको भी किस तरह से बढ़ाया जा रहा है ये भी देखा जा रहा है।
बिल्कुल।
तो चाहे वो शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, हर हर सेक्टर में देख लीजिए, तो ये पूरा का पूरा पैमाना बदला है। लेकिन बेशक हमें ये उम्मीद करनी चाहिए कि अठहत्तर साल, अठहत्तरवां हम स्वतंत्रता दिवस मना रहे हैं और अपने देश में हम, जाहिर सी बात है कि एक खूबसूरत देश का सपना लेकर के हम सब बैठे हैं। तो अब आने वाले वक्त में चीज़ें बदलेंगी, ये उम्मीद तो है ही। और जो एक दृष्टि है, राजनीतिक दृष्टि भी लोगों के अंदर, बेशक अंधविश्वास का माहौल बढ़ा है पिछले कुछ समयों में समय में, धर्म की जो अवधारणाएं हैं वो बदली हैं, ये सब जो प्रोजेक्शंस हैं किए गए हैं, लेकिन बावजूद इसके अभी भी एक नया युवा वर्ग बड़ी तेज़ी से उभर करके आ रहा है, जो चीज़ों को बहुत ही प्रैक्टिकली देख रहा है। और ये हमें उम्मीद करनी चाहिए कि इस आज़ादी के समय और इस इसकी चर्चा करते हुए हम एक खूबसूरत भारत को।
बिल्कुल, दो तीन बात आप बहुत महत्वपूर्ण कह रहे हैं। एक तो ये कि नया युवा वर्ग जो है वो तेज़ी से उभर के आया है। दूसरी बात राजनीतिक चेतना की, उसमें भी ज़बरदस्त इजाफा हुआ है। और समीर आत्मज जी, मैं आपको भी चाहूँगा कि जुड़ें, इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। और इसके बाद हम फिर चलेंगे तो पॉलिटिकल पहलू, उसमें आज के वर्तमान नेतागण जो हैं उनकी चर्चा भी करना ज़रूरी है, क्योंकि कई लोग तो आज सुबह से भाषण दे चुके हैं, आपने देखा ही।
बिल्कुल।
आ, लेकिन आ, उनके भाषणों में न जाकर पहले आज़ादी के मायने को तलाशने की हम कोशिश करें और उसमें राजनीतिक चेतना का विकास और वो कहाँ तक पहुँचा है इसकी भी। लेकिन उससे पहले चौदह बनाम जब पहले की बात होती है तो उसको आप किस नज़रिए से देख रहे हैं, ये आपके विचार आना भी ज़रूरी है समीर जी।
जी बिल्कुल राजीव जी, मैं सुन रहा था आप लोगों को और आ, मुझे ये लगता है कि ये जो आ, ये नैरेटिव बना कि चौदह के बाद आज़ादी मिली या चौदह से पहले आज़ाद थे या नहीं थे, इसके पीछे एक बड़ा सवाल ये है कि आज़ादी हमको मिली किससे। प्रशांत जी ने बहुत विस्तार से बताया उसको कि उन्नीस सौ सैंतालीस में हम आज़ाद हुए। उस समय हमारे यहाँ की स्थिति क्या थी, हमारे पास क्या था, क्या चीज़ें थी, और हम अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से आज़ाद हुए। उसके खिलाफ पूरा डेढ़ सौ दो सौ साल का जो संघर्ष था वो हम लोगों ने देखा और उससे आज़ादी हमको मिली। लेकिन दो हज़ार चौदह के बाद घोषित तौर पर यह कहा जाता है, हमारे प्रधानमंत्री जब कहते हैं कि एक हज़ार साल की गुलामी के बाद आज हम आज़ाद हो रहे हैं, तो ये केवल व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी की चलाई हुई बातें नहीं हैं कि चौदह के बाद आज़ाद हुए हैं या सैंतालीस के बाद। ये बाकायदा उन लोगों, तमाम लोगों की निगाह में वास्तव में चौदह के बाद आज़ाद हुए हैं, क्योंकि वो आज़ाद किससे हो रहे हैं? वो सैंतालीस से लेकर के और दो हज़ार चौदह तक का संघर्ष उन्होंने नहीं देखा या वो उसको इग्नोर करना चाहते हैं। तो पहली बात तो ये कि उन्होंने साफ कर दिया कि हम दो हज़ार चौदह के बाद आज़ाद हो रहे हैं। और क्यों आज़ाद हो रहे हैं?
हम्म
क्योंकि ये आज़ादी अंग्रेज़ों से गुलामी को गुलामी समझते ही नहीं थे।
वो एक हज़ार साल पहले वाली गुलामी को सीधे तौर पर कहिए कि जो मुस्लिम शासकों की गुलामी थी, जो यहाँ पर आकर दुनिया के तमाम जगहों से, वो मध्य एशिया के तमाम दूसरे देशों से आकर के यहाँ उन्होंने शासन किया और यहीं के होकर रह गए और यहीं घुल मिल गए वो। फिर उन्होंने इतने लंबे समय तक शासन किया और जब अंग्रेज़ों ने हमें गुलाम बनाया धीरे धीरे करके, तो गुलाम बनने में और उस दौर में भी जब उस उनके खिलाफ हमने लड़ाई लड़ी, उन लोगों ने भी लड़ाई लड़ी, लेकिन यहाँ पर ये बात है कि नहीं, अब एक हज़ार साल की हम गुलामी से आज़ाद हुए हैं। तो ये जो एक नैरेटिव था ये अपने आप तय कर देता है कि इसका मतलब सैंतालीस से लेकर चौदह तक की उपलब्धियाँ आपकी निगाह में नहीं है और आप आज़ाद अंग्रेज़ों से नहीं हुए हैं।
नहीं है।
तो जब ये सोच है कि आप आज़ाद अंग्रेज़ों से नहीं हुए हैं, तो जाहिर सी बात है कि उनकी सोच में ये भी है कि इसके पहले वाली जो चीज़ें हैं वो भी आज़ादी की चीज़ें नहीं हैं। तो ये बाकायदा एक कह लीजिए कि सोच में बसा हुआ था कि आप अंग्रेज़ों से आज़ाद हुए हैं या फिर किससे आज़ाद हुए हैं। और उसके बाद अब हम आते हैं कि जो सैंतालीस के बाद है, बिल्कुल सही कहा प्रशांत जी ने भी, अतुल जी ने भी, कि हमारे पास क्या चीज़ें थीं और कहाँ से कहाँ ले गए। पंचवर्षीय योजनाएं बनी, योजना आयोग बना, नेहरू जी का एक ड्रीम प्रोजेक्ट कह लीजिए। उसके बाद उन योजनाओं ने किस तरीके से देश के विकास में योगदान दिया कि पाँच साल की योजनाएं बनाई, हर योजना में एक सेक्टर को प्राथमिकता दी गई, कभी कृषि को, कभी उद्योग को, कभी मिक्स्ड इकोनॉमी को, इस तरह से चलता रहा। और बहुत सारी चीज़ें पी एस यूज उसके बाद आई। तो ये तो एक लंबी श्रृंखला है, लेकिन इनका जिक्र मैं इसलिए कर रहा हूं कि जो दो हज़ार चौदह में आज़ादी मिलने वाला जो मिलने वाली जो सोच है, आज़ादी पाने वाली सोच है, वो क्या करते हैं, इन्हीं चीज़ों को सबसे पहले ख़त्म करने की कोशिश करते हैं। आते ही योजना आयोग समाप्त, योजना आयोग की जगह नीति आयोग बना। वो प्रशांत जी हमको बहुत बेहतर तरीके से बताएंगे कि दोनों में क्या फ़र्क है, अभी आगे हम जानना चाहेंगे इनसे, बड़ा लंबा अनुभव है आपका। नीति आयोग क्या कर रहा है सब देख रहे हैं। उसके अलावा पी एस यूज़ का हाल तो पहले से ही बुरा करना शुरू हो गया था, लेकिन अब क्या हाल किस हालत में है, लेकिन इन पी एस यूज़ ने कितना योगदान दिया है देश की अर्थव्यवस्था में, लोगों को रोजगार देने में, तमाम चीज़ों में। तो ये सोच बिल्कुल सोच पर आधारित है कि दो हज़ार चौदह में किसको आज़ादी मिल रही है और दो हज़ार सैंतालीस में आज़ादी, और जो दो हज़ार चौदह के बाद आज़ादी को मान रहे हैं, जाहिर सी बात है उनकी निगाह में जो दो हज़ार चौदह के बाद चीज़ें चल रही हैं वो सब अच्छी होंगी। और सबसे बड़ी दिक्कत है कि ठीक है उसको माने कि अच्छी हो रही हैं, लेकिन दो हज़ार सैंतालीस से चौदह के बीच जो अच्छी चीज़ें हुई थीं उनको भी ख़त्म करने की या उनको एक कह दीजिए कि पर्दा डालने की जो कोशिशें हैं, ये बहुत इस ये ठीक नहीं है। इसको अगर आपने अच्छा किया, आप जैसे तमाम सेक्टर्स हैं, आप चाहे स्पेस सेक्टर हो और चीज़ें, उनमें आपने बहुत अच्छा किया, आगे उन चीज़ों को बढ़ाया, लेकिन जिनकी बुनियाद उस समय रख दी गई तो आप उसको तो इग्नोर नहीं कर सकते ना, उसको तो नहीं नकार सकते हैं।
बात तो वही है ना कि बुनियाद जिसकी रखी गई, जिन चीज़ों की, वो बुनियाद उसी को आगे बढ़ा रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, बढ़ाइए।
रखी तो तभी गई है। जी
लेकिन आपने क्या किसी चीज़ों की, किसी डेवलपमेंट के ऐसे आयाम जो हैं वहाँ तक आप पहुँचने की कोशिश किए, क्या आपने कोई बुनियाद रखी?
जी।
ये भी एक बड़ा सवाल है कि आप आगे बढ़े क्या। लेकिन अब थोड़ा सा इस Politics, देश की जो राजनीति है, उस धारा को समझने की कोशिश करते हैं इस पॉडकास्ट में। और आज़ादी, ये तो हमारे तमाम साथी श्रोता दर्शक जो इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, पॉडकास्ट को देख रहे हैं, वो अच्छी तरह से समझ रहे होंगे। उनको ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है कि क्या हुआ पिछले सतहत्तर सालों में और क्या नहीं हुआ, क्या होना चाहिए था पिछले दस सालों में। एक सबसे बड़ी चीज़ जो बढ़ी यहाँ पर बनते हुए दिखाई देती है प्रशांत जी, वो है कि देश का विभाजन हो गया। कल ही चौदह तारीख को एक विभीषिका दिवस मनाया गया, सो कॉल्ड जो अब सरकार मना रही है, विभाजन विभीषिका दिवस।
जी जी
लेकिन दूसरे ढंग से देखा जाए तो देश का विभाजन हम कई तौर पे कर चुके हैं, आर्थिक तौर पे और सामाजिक तौर पे, तो बहुत गहराई से ये विभाजन दिखाई देता है। जरा इस पे भी अपने को बात करनी चाहिए और इस विभाजन में राजनीतिक पहलू को तलाशने की कोशिश करनी चाहिए। राजनीति पिछले दस साल में जिस मुकाम पे पहुंची है, जिस मुकाम पर नरेंद्र मोदी ने अपनी राजनीति को चमकाने की कोशिश की है, उसमें आप देखिए तो दो अलग अलग ध्रुव दिखाई देते, दो पोल दिखाई देते हैं। और उन दो पोल को अगर टटोलिए तो एक तरफ हिंदू दिखाई देता है, दूसरी तरफ मुसलमान दिखाई देते हैं। ये मैं हिंदू और मुसलमानों के तरफ से नहीं कह रहा हूं, ये बात कह रहा हूं मैं बीजेपी की तरफ से, यानी राजनीतिक और रा, राजनेताओं की तरफ से कह रहा हूं। हिंदू अपनी जगह पे हैं, मुसलमान अपनी जगह पे हैं, दोनों में कुछ एक्सट्रीमिस्ट भी हैं और कुछ उसमें लिबरल भी हैं, हर तरह के लोग होते हैं। लेकिन जो ये राजनीति है, ये राजनीति जिस रेखा को खींच के आगे बढ़ाने की कोशिश हो रही है प्रशांत जी, वो घातक साबित हो सकती है, होती आई है।
जी देखिए, मोदी साहब के सामने एक बड़ा मौका था। तीसरी बार उन्होंने शपथ ली है, पंडित नेहरू के, इंदिरा गांधी के लीग में वो आ गए हैं, तीसरी बार शपथ लेने वाले प्रधानमंत्री। लेकिन एक बड़ा मौका था। और आप देखिए कि बांग्लादेश के अंतरिम सरकार के प्रधानमंत्री मोहम्मद यूनुस, उन्होंने पंद्रह दिन में उस मौके को पकड़ लिया और दुनिया में अपनी अपनी ओर दुनिया की नज़रों को खींच लिया कि वो एक हिंदू मंदिर में गए और हिंदू मंदिर में जाने के बाद उन्होंने कहा कि सब बराबर है। वहाँ हमले हो रहे हैं हिंदुओं पे, वो उसको रोकने के लिए गए। एक इम्पॉर्टेंट संदेश सरकार के मुखिया की तरफ से आया, ये बड़ी बात है। ये मौका मोदी साहब के पास भी था, कई बार था, मणिपुर में था, मणिपुर से पहले भी था। वो इस मौके को उठा नहीं पाए कि वहाँ केवल शपथ लेने की कोई संख्या, कोई ये स्कोर बोर्ड नहीं है।
जी,
हम्म। जी।
आपको अपनी महानता साबित करने के लिए महान काम करने पड़ते हैं। तो जो आ, मैं मोहम्मद यूनुस या बांग्लादेश की तमाम चीज़ों पर कमेंट्री भी नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ एक उदाहरण दे रहा हूँ कि उस उस एक कदम से उन्होंने तमाम लोगों का दिल जीत लिया होगा, एक भरोसा दिलाया होगा तमाम वहाँ पे माइनॉरिटीज़ का। ये भरोसा आवश्यक होता है। मैं उनको कोई क्लीन चिट नहीं दे रहा हूँ, लेकिन एक कदम है, उसको अप्रिशिएट करना चाहिए।
अप्रिशिएट करना चाहिए, बिल्कुल।
एक बात। दूसरी बात की जो बात है कि ये दो हज़ार चौदह वाला नैरेटिव और ये सब क्यों होता है, ये जो राष्ट्रवाद की नई परिभाषा है, ये बड़ी मजबूरी है इनकी। और ये मजबूरी इसलिए है कि आज़ादी की लड़ाई में पार्टिसिपेट ही नहीं किया।
हम्म।
आप अंग्रेज़ों के साथ थे और उस वक़्त के अगर आप चिट्ठियाँ देखेंगे, चाहे वो सावरकर जिस तरीके से माफ़ी मांगना में उन्होंने मांगे, जिस तरीके से हिंदू महासभा और मुस्लिम लीग की सरकार थी और उस सरकार ने किस तरीके के आश्वासन दिए थे अंग्रेज़ों को, तो उनको अगर आप देखेंगे तो लगेगा कि आप आज़ादी की लड़ाई लड़ी थी। तो उसका या तो वो उस गलती का पश्चाताप है या वो एहसास कमतरी है कि, तो इसलिए एक नई एक परिभाषा गठित की जाती है। और तमाम सारे हमारे जो फ्रीडम फाइटर्स के हीरोज़ हैं उनके भी तमाम मिसकोट, यानी बहुत सारी कोशिशें हुई कि सुभाष चंद्र बोस के तमाम जो चिट्ठियाँ थी उनको पब्लिक किया गया। अरे भाई, सुभाष चंद्र बोस महात्मा गांधी को नाम देने वाले, महात्मा कहने वाले सुभाष चंद्र बोस थे। रेडियो रंगून से उन्होंने जब रेडियो का संदेश दिया था, तो उनके बीच में एक लोकतांत्रिक मत विभेद था, हमारे आप में भी होगा, लेकिन आ, वो आ, बेसिक जो मूल्य थे उस वो एक जैसे थे।
जी बिल्कुल। बिल्कुल होता है।
लोकतंत्र वही चीज़ ही है सर। अगर आपकी बात आप शासन कर रहे हैं, आप ही की बात पूरा पूरी जनता जो है वो स्वीकार करने लगे तो लोकतंत्र क्या रह गया?
जी जी हाँ।
तो फिर क्या, जब हम आप एक दूसरे का तर्कों के आधार पे विरोध करेंगे तभी वो लोकतंत्र है।
तो मूल वजह राजीव जी ये रही यहाँ पे कि आपने आज़ादी की लड़ाई में पार्टिसिपेट नहीं किया, बल्कि पार्टिसिपेट करके न्यूट्रल भी नहीं थे, आप बाकायदा अंग्रेज़ के साथ थे।
हम्म
अब ये नई पीढ़ी इसको एक्सेप्ट नहीं करेगी। दूसरी एक और बात जो अतुल जी ने कही, मैं उस बात को थोड़ा सा रेखांकित करना चाहता हूँ कि अंधविश्वास बढ़ा है, धर्मांधता बढ़ी है, एक नए किस्म का राष्ट्रवाद हम देख रहे हैं।
हम्म
बहुत कम शब्दों में मैं इसको मैं बताऊंगा कि देखिए उसकी जो मूल वजह है, हमारी जो जनरेशन थी, यानी जो साठ और सत्तर के दशक में जो पैदा हुए लोग, उन्होंने अपने घरों में, आस पड़ोस, मोहल्लों में, स्कूलों में आज़ादी की लड़ाई के समय जो लोग थे उनसे वो वाबस्ता थे, उनका उनके संपर्क था, उनके घरों में थे लोग, उनके किस्से कहानियाँ सुन के बड़े हुए हैं,
हम्म जी।
या वो आज़ादी की लड़ाई में शामिल थे या उन्होंने आज़ादी की लड़ाई को देखा था। उन वैल्यूज़ को हमारी जनरेशन तक तो वो फर्स्ट जनरेशन ट्रांसफ़र हुआ, उसके बाद वो लिंक टूट गया। नब्बे के बाद की दशक की जनरेशन का वो लिंक टूट गया। वो लिंक किताबों तक था, उसके अलावा वो व्यक्तिगत लिंक नहीं था।
हम्म
और वो जो लिंक टूटा, और उसी वक्त एक घटना होती है कि नई आर्थिक नीतियाँ आती हैं और वो नई आर्थिक नीतियों के साथ बाजारवाद आता है। ये बाजारवाद और आज़ादी के जो मूल थे उनका डाइल्यूशन, इन दोनों के मिश्रण ने ये जो बनाया है जहर समाज में, उससे बन बन के निकला है।
हम्म
जो जिस जिस वजह से क्या हुआ है कि धर्मांधता कब बढ़ती है?
सही कह रहे हैं जी।
आर्थिक कारणों से बढ़ती है। जब आर जब फाइनेंशियल इनसिक्योरिटी होती है, जब आपने बहुत सारी ई एम आई ले रखी हैं, आपके क्रेडिट कार्ड है, तमाम सारे आपके बड़े बड़े सपने हैं वो पूरे नहीं हो रहे हैं आपकी आय आय से, तो जाहिर सी बात है कि आप बहुत सारे अंधविश्वास, मन्नतें, तमाम सारी चीज़ें जो है वो आप करेंगे और फिर अपनी कमज़ोरियों के लिए आपको एक दुश्मन भी चाहिए होगा।
हम्म हम्म
ये जो फिनोमेना था, इसको आ, आ, उसने आर एस एस या बी जे पी के लिए ज़मीन बना दी।
नहीं, ये बात ये बात आप हाँ, ये बात आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि आर्थिक उदारीकरण का जो दौर चला और जिस तरह से लोगों को फाइनेंशियली मतलब जो ई एम आई के बोझ में फंसे और हताशा की स्थिति एक तरह से पैदा हुई, उसका एक बहुत बड़ा असर है कि जिस तरह से अंधविश्वास का जो जो पूरा का पूरा और इसका हाँ और
जी जी, ये आर्टिफिशियल इंजेक्शन ऑफ लिक्विडिटी,
हम्म
इसका देखिए इसका पॉलिटिकल फ़ायदा कैसे उठाया गया, ये अभी हम लोगों के लिए महत्वपूर्ण बात यह है कि जो लोगों की जो मानसिकता रही इस बीच में और जो उनकी मजबूरियां रहीं और जो जिस तरह से धर्म के प्रति जो ये आस्था आस्था बढ़ी या धर्म, देखिए हमारा देश शुरू से धार्मिक देश रहा, ऐसा नहीं है कि हम कोई आज धार्मिक हुए, आज हिंदू हुए या आज भगवान को मानने लगे। हमारी एक लंबी परंपरा रही है, लेकिन वो एक आस्था का सवाल अलग है। उस आस्था को जब आप उसका राजनीतिकरण करते हैं और उसका जो रिफ्लेक्शन समाज पे आता है और राजनीति उससे प्रभावित होती है और आपका पूरा का पूरा वोट तंत्र, लोकतंत्र, सारा कुछ उससे प्रभावित होता है, तब वहाँ पे समस्या पैदा होती है। जाहिर सी बात है उसके कारण हैं, कारण जो आपने बताया आर्थिक कारण है, वो तो है ही, आ, लेकिन बावजूद इसके अब इन तमाम परिस्थितियों में हमें जो आज का जो पॉलिटिकल सीन नज़र आ रहा है, जो एक नया इमरजेंस नज़र आ रहा है, नई सोच नज़र आ रही है, आ, हम हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम थोड़ा सा उस दिशा में मुड़ें, क्योंकि देखिए इतिहास तो है जो है,
बिल्कुल सही कह रहे हैं। हाँ, इतिहास ने तो वो तो चैप्टर लिखा गया है, लेकिन जो लिख रहा है, जो लिखा जा रहा है, आ,
हाँ हाँ लिखा जा रहा है। जैसे मान लीजिए अब अगर आने वाले वक्त में हम राजनीतिक राजनीति पे चर्चा करें तो जो अगला, जैसे एक दशक तो आपका इतना भयानक गुजरा, अगला दशक कैसा गुजरेगा या हमारा अगला दशक किस दिशा में जाएगा,
बिल्कुल।
ये
हमें अभी
ये
बहुत ज़रूरी, बहुत
हाँ
ये देखिए, आप अठहत्तरवें आज़ादी के पर्व पे राजीव जी, मैं आपसे ही जानना चाहता हूँ कि मीडिया हाउस आप चला रहे हैं, एक शो एंकर करते हैं, और प्रेस की आज़ादी, मीडिया, बोलने की आज़ादी, विचारों की आज़ादी, ये आज़ादी शब्द है उसके सब में,
बहुत बिल्कुल
हम्म
और इसको देखते हुए अगले दस साल की राजनीति कहाँ जा सकती है, क्या चुनौतियाँ हैं, इसको हम लोग जरा चर्चा करें।
जी। इसमें इसमें एक कुछ चीज़ें जो हैं अभी चार जून के बाद से उस आज़ादी में थोड़ा सा कहें तो थोड़े एक जो फीलिंग है प्रशांत जी, वो एक अच्छी फीलिंग आ रही है।
हम्म
अभी तक वो फीलिंग नहीं थी। चार जून के बाद से एक अच्छी फीलिंग क्या है, सबसे बड़ी चीज़ हो सकता है कि वर्तमान सत्ता के को चाहने वाले लोगों को ये बात, मेरी बात पसंद ना आए, लेकिन ये सच्चाई है समीर आत्मज जी कि
जी
दो सौ चालीस सीटों पर आकर रुक जाने वाली बीजेपी को पिछले इसी सत्र में आप देखिए कि दो बिल को रोकना पड़ा। एक बिल को जे पी सी में देना पड़ा, भेजना पड़ा, और एक बिल लाने से पहले ही उसे ठंडे बस्ते में डालना पड़ा, वो ब्रॉडकास्ट
ब्रॉडकास्ट सर्विस
ब्रॉडकास्ट
सर्विसेज। और चूंकि मीडिया हाउस चलाना और ब्रॉडकास्ट का काम करना तो एक चुनौती रहती है। दो हज़ार चौदह में जब, एक बहुत मज़ेदार चीज़ और बता रहा हूँ, दो हज़ार चौदह में जब ये सरकार आ रही थी उस समय और उसके बाद धीरे धीरे स्लाइटली हम लोगों ने ये देखा कि चूंकि हम अखबार भी चलाते हैं, अखबार भी छापते हैं, तो अखबारों पर आ, या जो सरकार का ध्यान होना चाहिए था, केंद्रित होना चाहिए था, जो अखबारों को मदद मिलनी चाहिए विज्ञापन के तौर पे, जो मिलती रही है, सरकार अपने प्रचार का माध्यम अखबार को पहले प्रमुख रूप से रख मानती थी और प्रमुखता के साथ सरकार का जो बजट होता था उसमें एक बड़ा बजट जाता था अखबारों को विज्ञापन में। वो धीरे धीरे उसमें कटौती होने लगी। कटौती इस कदर होने लगी कि छोटे और मझौले अखबार बिल्कुल खत्म होने लगे और वो स्थिति आ गई। अब इसके बाद अब ये ब्रॉडकास्ट बिल आन अगर आ जाए तो फिर एक जो दूसरा मीडियम तैयार हुआ है, जो सोशल मीडिया का मीडियम है, जो नया आ, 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 वो है मीडिया है, न्यू मीडिया जिसको कहते हैं, डिजिटल मीडिया कहते हैं, वो उस मीडिया पे भी लगाम, यानी कि आपने पहले अखबारों को ख़त्म करने की कोशिश की, फिर डिजिटल मीडिया को आप ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। ये दो चीज़ें। लेकिन प्रशांत जी का सवाल जो है बहुत इंपॉर्टेंट है कि आगे पाँच साल दस साल को क्या आप स्मेल कर पा रहे हैं, क्या आप फील कर पा रहे हैं। तो मैं एक बहुत अच्छा फील कर रहा हूँ। अच्छा फील करने के दो तीन बहुत अच्छे अच्छे कारण हैं। <laughs> कारण ये है कि एक तो कोई भी किसी बेलगाम कोई भी रहे तो वो मुकाम तक आपको पहुंचाएगा कि नहीं पहुंचाएगा ये तय नहीं है। घोड़ा अगर बेलगाम आप उस घोड़े की सवारी करें तो आ, आपको भी पता नहीं होगा कि आपको आपके गंतव्य तक वो घोड़ा लेके जाएगा कि नहीं लेके जाएगा, या कहीं और लेके चला जाएगा।
या कहीं और लेके चला जाएगा या कहीं और ले। <laughs> जी
बिल्कुल। तो लगाम के लिए जनता ने दो सौ चालीस पे समेट दिया है, पहला प्रशांत जी। दूसरी बात महत्वपूर्ण कि विपक्ष मजबूत हुआ है। आप भी न्यूज पॉइंट और दूसरे कार्यक्रम में हम लोग चर्चा करते रहे हैं, आप भी कहते रहे हैं कि सबसे मजबूत विपक्ष है आज़ादी
आज़ादी के बाद आज तक
जी हाँ।
के बाद का,
हम्म
हाँ,
सबसे मजबूत विपक्ष है। तो एक ये भी बहुत अच्छा कारक दिखाई देता है थोड़ा सा खुश होने का कि आपकी आवाज़ को उठाने वाला कोई तो है, आखिर हम भी तो नागरिक हैं, इसी नागरिक समाज के हैं।
हम्म
तो इसलिए लगता है कि हाँ कुछ तो है कि जहां आवाज़ उठाई जाएगी, आपकी आवाज़ बुलंद की जाएगी। तीसरी, और इसमें तीसरी बात जो इंपॉर्टेंट है कि विपक्ष के कुछ नेता मजबूती के साथ एमर्ज कर रहे हैं, विपक्ष के नेता मजबूती के साथ लोगों के दिलो दिमाग पर चढ़ रहे हैं। उसमें एक ही नहीं कई नेता हैं। सिर्फ राहुल गांधी की बात करना शायद थोड़ा सा वो होगा। राहुल गांधी के अलावा देखिए आप उद्धव ठाकरे, साउथ में स्टालिन, इधर उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव, टोटी चोर कहते थे, यही मतलब क्या क्या नहीं, ये ये
स्टालिन, स्टालिन जी,
हम्म विपक्ष के सभी नेताओं को, राहुल गांधी को देख लीजिए, क्या क्या नहीं कहा गया।
बहुत दुखद है ये। हाँ देखिए क्या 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 नहीं कहा गया, तो मतलब, लेकिन दुखद है।
हाँ हाँ
ममता बनर्जी, अब जो भी उनके राज्य में हो रहा है देखिए, दो तीन दिनों में समेट के रख दिया उन्होंने। जो घटना घटी कोलकाता की, उस घटना को उस मुकाम तक पहुंचा दिया कि अब सी बी आई और सारी चीजें शांतिपूर्ण चल रही हैं। दुखद घटना है, किसी भी ऐसी घटना की जितनी भर्त्सना की जाए वो कम होगी, और किसी भी सरकार के लिए उससे उम्मीद की जाती है कि अपने नागरिक, अपनी जनता की सुरक्षा वो प्रदान करे। लेकिन उसके बाद भी अगर जो घटना घट गई उसको किस किस कदर आप आगे पहुंचाते हैं, ये वहाँ दिखाई देता है। तो चाहे ममता बनर्जी हो, चाहे स्टालिन हो, चाहे इधर राहुल गांधी हो, चाहे उद्धव ठाकरे हो, चाहे अखिलेश यादव हो, चाहे बिहार में आप देख लीजिए तेजस्वी यादव हो,
तेजस्वी हों, हेमंत सोरेन हों,
हेमंत सोरेन है।
हेमंत सोरेन हो और कल्पना सोरेन हो,
बिल्कुल
जी जी जी।
ये सब, ये सारे नेता ऐसे उभर के आए हैं पिछले छह महीने में, ज्यादा पुरानी बात नहीं, राहुल गांधी की तो बात, और सब अपनी अपनी जगह पर छत्रप बने रहे, लेकिन अब ये एमर्ज हुए हैं और एक मुट्ठी की तरह दिखाई देते हैं। ये सबसे बड़ी चीज़। तो आज़ादी के जो का जो तीसरा पैमाना, जिसको जिसमें आपको खुश होने, हमको खुश होने की यहाँ लगता है कि उसके लिए एक रास्ता दिखाई देता है, वो एक ये भी है। और और इस बात से हो सकता है कई लोग आज की सरकार, फिर से मैं कहूँगा, आज की सरकार से खुश हों, कई लोग ना चाहें कि कभी ये सरकार जाए, लेकिन फिर भी उनके लिए और हम सब के लिए ये जरूरी है समझना कि रोटी को उलटते पलटते रहना चाहिए, वरना
बिल्कुल। और इसी में मैं जो आप ये बात कर रहे थे, इसी में ये जोड़ना चाह रहा हूँ। जैसे प्रशांत जी ने सवाल उठाया कि अगले दस साल में आप कैसे देख रहे हैं, तो मेरा तो मैंने जितना कुछ देखा है, जाना समझा है, मुझे लगता है कि जो उन्नीस सौ पचास में जो संविधान हम लोगों को दे दिया गया, उस संविधान ने बहुत सारी चीज़ें दे दी हैं। हम एक होता नहीं कि आप पंक्षी पक्षी कितना भी आकाश में उड़ ले, आएगा वो धरती के ही पास।
जमीन बिल्कुल है।
कितना भी हमला कर लीजिए, चाहे अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर, प्रेस पर हमला कर लीजिए, कुछ भी कर लीजिए, लेकिन अंत में आपको ये समझ में आएगा ही कि नहीं, ये जो संविधान में जो चीज़ें लिख करके दी गई हैं, वास्तव में इससे ज़्यादा व्यावहारिक तरीका कुछ और रहने का और सिस्टम चलाने का नहीं हो सकता है।
नहीं हो सकता।
और इसको टाइम टू टाइम हमारे देश की जनता ये बता देती है कि कितना इंपॉर्टेंट है। ये सरकार पचहत्तर की इमरजेंसी को लेकर उसको एक आ, कौन सा दिवस वो मना रहे हैं, इमर इसकी
लोग
अमृत अमृत
नहीं नहीं इमरजेंसी संविधान हत्या दिवस।
संविधान हत्या दिवस।
संविधान हत्या दिवस, हाँ
तो ये संविधान हत्या दिवस, संविधान हत्या तो हम नहीं कहेंगे क्योंकि इमरजेंसी संविधान के प्रोविजंस के अकॉर्डिंग ही लगाई गई थी,
समीर जी, संविधान की हत्या नहीं हुई, संविधान जीवित है।
जीवित है। वही मैं उसी पे कह रहा हूं कि वो तो संविधान के प्रावधानों के अनुसार ही इमरजेंसी लगाई गई, लेकिन उस समय की स्थिति क्या थी कि लगाया गया, सब पर लगाम लगा गई, बोलने की आज़ादी छीनी गई, बहुत सारी चीज़ें हुई, उसका परिणाम भी उस सरकार को मिल गया, उसी समय मिल गया। पिछले दस साल से हम लोग जो देख रहे थे कि इन्होंने इमरजेंसी तो नहीं लगाई, लेकिन बोलने की आज़ादी किस तरह से छीनी गई है। सोशल मीडिया पोस्ट जिस पे पर्सनल बातें की जाती हैं उस पर भी अगर आप सरकार के खिलाफ कुछ लिख रहे हैं, पत्रकार नहीं कोई सामान्य आदमी, तो उसकी पोस्ट की रीच घटवा दी जाती है। इस तरह इस लेवल तक चले गए, गिरफ्तारियां हुई हैं।
गिरफ्तारियां हुई हैं सर जी, गिरफ्तारियां हुई हैं।
और आपने अगर खबर पत्रकारों ने सरकार के खिलाफ बोला है, कुछ किया है, तो उनके खिलाफ बहुत कुछ हुआ है, लेकिन
जी।
हत्याएं भी हुई हैं।
हत्याएं तक हुई। लेकिन अब आप देखिए, जो अभी आपने जिक्र किया कि दो हज़ार चौबीस में वो स्थिति आ गई, तो ये चीज़ें वही है कि कितना भी उड़ लीजिए, आखिर में आपको आना पड़ेगा, पब्लिक यहाँ की सारी दिखा देगी। आप नारा चार सौ पार का लगा रहे थे, लेकिन आप आ गए दो सौ चालीस पर, तो उसके पीछे यही कारण है। आप ये ना सोचिए कि पब्लिक को आप कितना भी दबा देंगे या कुछ चीज़ों से आप अपने बारे में प्रचारित करवा देंगे। हमने ये सुना है, चूंकि हम तो तब उस दौर को नहीं जानते हैं, लेकिन ये हमने सुना है कि जो इमरजेंसी उस समय लगी थी उन्नीस सौ पचहत्तर में, तो ऐसा नहीं था कि इमरजेंसी की सारे लोग बुराई ही कर रहे थे। बहुत से ऐसे लोग भी हैं। मैं लखनऊ या रायबरेली में एक बार गया था रिपोर्टिंग के लिए, मुझे कुछ बुजुर्ग लोग मिले, शायद अमेठी की बात है, आज से छः सात साल पहले की बात है। लोगों ने कहा भाई इमरजेंसी लागू की गई थी तो उसमें गलत क्या था, इतना भ्रष्टाचार बढ़ गया था, इतनी चीज़ें बढ़ गई थी, तो उसको कंट्रोल करने के लिए ज़रूरी था, और आम आदमी को उसमें बहुत फ़ायदा ही था, आम आदमी बड़ा बेहतर महसूस कर रहा था। तो इसका मतलब कि उस समय जो इमरजेंसी लगाई गई उसका भी जी
समीर जी, मुझको याद है हमारे घरों में या आसपास हमारे समाज में, उस वक़्त तो मैं स्कूल में था और अच्छी तरीके से याद है कि जो मध्य वर्ग था वो इमरजेंसी की बहुत तारीफ करता था।
जी जी
ट्रेनें बसें टाइम पे चलती थी, घूस बंद हो गई थी।
टाइम पे चलती थी, हाँ
वो उसके दूसरे और कारण थे जो बाद में नसबंदी और ये सब चीज़ें हुआ, सेंसरशिप लगा।
जी जी हम्म
लेकिन मिडिल क्लास तब तक खुश था जब तक उसको नसबंदी का कोटा नहीं दे, दे दिया गया।
जी। तो वही कि मिडिल क्लास और एक बड़ा वर्ग था जो उसकी भी प्रशंसा कर रहा था, जबकि हम लोगों के सामने अभी तक इमरजेंसी को लेकर यही चीजें आई कि वो एक
देखिए, वो इमरजेंसी जब लगी थी, मुझे तो याद है, तो आ, वो इमरजेंसी दरअसल वो पॉलिटिकली गलत था, पॉलिटिकली, लेकिन आम लोगों के लिए उसमें कहीं कोई गड़बड़,
जी हाँ
संवैधानिक रूप से वो सही था,
हाँ, क्योंकि
संवैधानिक रूप से सही था।
भाई
उस उस वक्त
<laughs>
संविधान की
उस वक्त देश की जो राजनीतिक स्थिति बन गई थी, आंदोलनों का जो दौर था और जिस तरह से इंदिरा गांधी की निरंकुशता के खिलाफ लोग उठ खड़े हुए थे, तो वो एक कारण उसका इमरजेंसी का था कि इन नेताओं को जल्दी से रास्ते से हटाओ, इन्हें बंद करो।
जी। हम्म। ठीक है।
लेकिन इसके साथ साथ जो पब्लिक में जो परसेप्शन था, कामकाज या व्यवस्था, ये बहुत टाइट हो गई थी,
सरकारी दफ्तर सही चल रहे थे।
वो काम वो
हाँ
सारी चीजें सही हो गई थी।
काम आज भी हो रहा है, वो E D, C B I, income tax के जरिए हो रहा है।
हाँ <laughs> हाँ,
जी जी,
अब जो
वो वो घोषित तौर पे हुआ था, अभी अघोषित है।
तब और अब में,
ये अघोषित तौर पर हो रहा
हाँ
डिसेंट को डिसेंट को दबाने के और नए तरीके आ गए, एक बात।
है। जी
दूसरा कि जो जो बात जो राजीव जी सवाल आया था कि आगे के भारत की चुनौतियां क्या हैं, कहाँ हमको जाना होगा।
जी
देखिए, बहुत सारी चीज़ें पेंडिंग हो गई हैं पिछले कई वर्षों में, केवल मैं पिछले दस वर्ष की बात नहीं कर रहा हूँ, उसके पहले की भी बहुत सारे रिफॉर्म्स पेंडिंग है।
जी जी
बिल्कुल
पुलिस रिफॉर्म्स पेंडिंग। अभी आपने बंगाल के रेप की घटना की चर्चा की, निश्चित तौर पे ममता बनर्जी ने, पुलिस ने एक्शन लिया, एक अक्यूज को पकड़ लिया, सब बातें हो गई। लेकिन क्या महिलाओं का वर्क स्पेस में सेफ्टी और जेंडर फ्रेंडली इन्वायरमेंट बन पाया? ये काम करने बाकी हैं।
बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही,
पुलिस रिफॉर्म्स बाकी हैं, जुडिशल रिफॉर्म्स बाकी हैं। अगर आप लोकतंत्र की बात करेंगे तो हमारी जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है, इसके बारे में भी नए सिरे से सोचने की ज़रूरत है कि फर्स्ट पास the post कितना मुफीद है, क्या इसमें कोई रिफॉर्म की ज़रूरत है? तीस परसेंट पैंतीस परसेंट वोट लाकर कोई व्यक्ति पार्लियामेंट में पहुंच जाता है, तो इसको इसको हम कैसे चेक करें कि ट्रू रिप्रेजेंटेशन हो, जो प्रोपोर्शनेट रिप्रेजेंटेशन हो।
जी,
तो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन की तरफ हमको बढ़ना होगा। कमेटियां कैसे काम करें? अभी हम देख रहे थे कि अमेरिकन कांग्रेस कमेटी में वो सवाल पूछ रहे सेनेटर उससे, जब ट्रंप के ऊपर हमला हुआ और उस सवाल जवाब में उसका इस्तीफा हो गया,
जी,
बिल्कुल।
एफ बी आई के डायरेक्टर का इस्तीफा हो गया। तो आ, या इस तरीके के बड़े अधिकारियों के इस्तीफे और किस तरीके से वो ग्रिल कर रहे हैं। हमारे यहाँ पार्लियामेंट्री कमेटी अभी वहाँ नहीं पहुँची है, उनका लाइव टेलीकास्ट नहीं होता है, जबकि पार्लियामेंट्री कमेटी, हम लोगों ने राजीव जी पार्लियामेंट कवर किया, अपने आप में एक सशक्त
हम्म जी
बहुत बहुत।
इंस्टीट्यूशन है। वो मिनी पार्लियामेंट है और पार्लियामेंट से ज़्यादा ताकतवर है। क्यों ताकतवर है कि पार्लियामेंट के चेंबर में आप किसी अधिकारी को नहीं बुला सकते।
हम्म
parliamentary committee C B I chief को, रॉ चीफ को, आई बी चीफ को बुला सकती है, सवाल जवाब कर सकती है। तो जनता को अधिकार है जानने का।
अभी हमको बहुत सारे, मैंने यही कहा कि रा, राहुल गांधी के सामने बहुत बड़ा एजेंडा है डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स का, जुडिशियल रिफॉर्म्स का, पॉलिटिकल रिफॉर्म्स का, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स का, ये सब चीज़ें, क्योंकि वो एक अब एक कंप्यूटर है, मान लीजिए हमारा मोबाइल फ़ोन है, अगर हम उसको अपडेट नहीं करते हैं सॉफ्टवेयर उसका, तो बेकार है वो
बिल्कुल।
वो फाइव जी से टू जी में चला जाएगा।
हाँ,
इसी तरीके से हमारे देश में जो डेमोक्रेटिक सिस्टम है, संविधान सब कुछ दिया हुआ है, लेकिन उसको रिफॉर्म उसके बहुत आवश्यक है, रीबूट करना बहुत आवश्यक है। मुझे लगता है कि भविष्य के जो राजनेता हैं, चाहे वो राहुल गांधी हों, उद्धव ठाकरे हों, अखिलेश यादव हों, तेजस्वी हों, अभिषेक बनर्जी हों, स्टालिन हों, इन सब के आगे एक बड़ा एजेंडा ये होगा कि अगले बीस तीस चालीस साल के लिए डेमोक्रेटिक सिस्टम को रीबूट करें, तमाम रिफॉर्म्स को लागू करें।
स्टालिन हो, हाँ, अभिषेक हो, हाँ जी, बिल्कुल जी,
हम्म और इसके अलावा जो है कि जो सबसे बड़े जो सवाल हैं आज के तारीख में, आम लोगों से जुड़े हुए जो सवाल हैं, ख़ासतौर से रोज़गार का सवाल, तो इसको भी आने वाले वक्त में सबसे प्रमुखता के साथ एड्रेस किए जाने की ज़रूरत है, ऐसा लगता है।
बिल्कुल सही कह रहे हैं। और अगला जो दस साल है वो साफ दिखता है कि चुनौतियां तो हैं, हमेशा रही हैं चुनौतियां, लेकिन थोड़ा पहले से पिछले दस साल बनाम आने वाला दस साल जो है उसमें कुछ उम्मीद की किरण दिखाई देती है।
बिल्कुल।
जी जी।
ये सबसे बड़ी चीज है।
हम्म।
और एक बहुत बड़ी चीज़ है मतलब राजीव जी जिसकी आवश्यकता है, वो डिसरप्टिव, जिस तरह आप इशारा कर रहे हैं अतुल जी, एक डिसरप्टिव पॉलिसीज़ की ज़रूरत है। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ कि रोनाल्ड रीगन जब अमेरिका में आए तो उस वक्त का अमेरिका वियतनाम वॉर के इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स से, गिल्ट से निकल नहीं पाया था। रोनाल्ड रीगन ने डेफिसिट बेस्ड इकोनॉमी को लागू किया और बैंक्स को लिबरलाइज किया, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को लिबरलाइज किया। वो रोनाल्ड रीगन का इकोनॉमिक पॉलिसीज थी जो आज आप वहाँ पे याहू, गूगल, ट्विटर, फेसबुक और दुनिया भर का माइक्रोसॉफ्ट ही देखते हैं।
बिल्कुल
ये उस ज़माने के एंटरप्रेन्योर्स थे, उस पॉलिसी से निकले हुए एंटरप्रेन्योर्स थे। इस तरीके के डिसरप्टिव डिसीजन मेकिंग अब हमारे देश को ज़रूरत है, जो मोदी साहब नहीं कर पाए दस साल में। उन्होंने स्टेटस को को कंटिन्यू रखा। आ, वो मुझे उम्मीद है कि जो नए ज़माने के नेता हैं वो शायद इसको उनके एजेंडा में होना चाहिए।
बिल बिल्कुल सही। कुछ आप कह रहे थे?
नहीं नहीं
नहीं बिल्कुल, आप भी कुछ बोल रहे थे।
नहीं, पर ये सही आप कह रहे हैं कि जो नई चीज़ें हैं और जो रिफॉर्म की आपने बात की, तो बात तो सही है कि रिफॉर्म तो होने होते रहने चाहिए। और यही चीज़ मैं कहना चाह रहा था जो कि मैंने संविधान की बात शुरू में की, तो हमारा संविधान वास्तव में ऐसा है, इसीलिए उसको कई बार उसकी आलोचना भी होती कि इतना लचीला मूल संविधान जो बढ़ करके वो कहाँ पहुँच गया। पर ये उसकी खूबी भी है कि अपने भीतर ही वो रिफॉर्म करने की, कि अगर कहीं पे लग रहा है कि इसमें संशोधन की, सुधार की ज़रूरत है, तो उसका भी उसने इंतज़ाम कर रखा है। और उसी तरह से जो आप पॉलिसीज़ में और तमाम चीज़ों में रिफॉर्म की ज़रूरत अभी प्रशांत जी कर रहे थे, तो वो तो हमेशा होते ही रहना चाहिए।
और उस रिफॉर्म के साथ ये बहुत ज़रूरी है कि जो बजट के हलवा की तस्वीर राहुल गांधी ने दिखाई वो बहुत इम्पोर्टेंट है।
जी। हाँ।
देखिए कि वो हलवे की तस्वीर बदलनी चाहिए, इंक्लूसिव पॉलिसीज।
हाँ।
बिल्कुल इंक्लूसिव
अब आपके सामने एक बहुत बड़ा प्रबुद्ध वर्ग जो नया आ गया है, जो पढ़ा लिखा है, जो बड़ा एम्बिशियस है, वो आ गया है, लेकिन आप उसको धक्के दे के पीछे किए हुए।
हम्म।
अगर कोई I P S है, वो वो वंचित समाज का आएगा, उसको जिला नहीं मिलेगा, उसको पुलिस हेडक्वार्टर में ट्रेनिंग में डाल देंगे आप।
हाँ, डाल देंगे।
ये ये जो हलवे की तस्वीर जो है वो बदलनी चाहिए।
जी।
हाँ, कि मतलब हलवा जो है वो प्रसाद की तरह सबको बंटना चाहिए, रेवड़ी की तरह नहीं बंटना चाहिए।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो बहुत कुछ है
जी।
इस चर्चा में, समय ख़त्म हो रहा है इसलिए इस चर्चा को अब यहीं समाप्त करने की इजाज़त चाहता हूं। लेकिन बहुत महत्वपूर्ण बात हम लोग कर रहे थे, आज़ादी और उसके मायने, और उसमें भी सबसे बड़ी चीज़ कि आने वाले साल, दस साल हो, पंद्रह साल हो, दो हज़ार सैंतालीस की बात हो रही है खूब अभी, विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस, लेकिन दो हज़ार पच्चीस कैसा होगा, दो हज़ार छब्बीस कैसा होगा, या हमारा अगला महीना कैसा होगा, इसकी चिंता भी होनी चाहिए।
जी।
दो हज़ार बाईस में किसानों की आय दोगुनी होगी, इसकी चिंता हो गई थी शायद, लेकिन वो सबसे बड़ी खामी थी, या कहें तो एक गलती नरेंद्र मोदी ने कर दी थी कि उन्होंने दो हज़ार बाईस का जिक्र कर दिया था, इसलिए उससे संभलते हुए अब दो हज़ार सैंतालीस की बात करते हैं। विजन दो हज़ार सैंतालीस होना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत यह है कि आप आज के बाद कल की चिंता नहीं कर रहे हैं, बरसों बाद की चिंता कर रहे हैं, ये सबसे बड़ी दिक्कत है। आज़ादी कुल मिला के थोड़ा सा मुस्कुराने का क्षण है, और आज़ादी शब्द इतना अच्छा है जिससे आप दिलो दिमाग से थोड़ा खुश मिजाज हो जाते हैं, आपको थोड़ा अच्छा लगने लगता है। और ये आज़ादी, ये शब्द हमारे, आपके और हमारे तमाम साथी जो बने हुए हैं इस चर्चा को सुन रहे हैं, उनके हर पहलू, हर कदम पे ये आज़ादी नज़र आए। और जिसका जिक्र प्रशांत टंडन जी कह रहे थे कि महिलाओं को वर्क प्लेस, चाहे वो काम कर रही हों, चाहे वो बाजार में जा रही हों या वो घर में हों, उनको भी उस सुरक्षा की गारंटी मिले और वो आज़ाद रहें।
बिल्कुल।
परिंदों की चर्चा आप कर रहे थे कि परिंद परिंदे जो हैं कितना भी आसान आसमान में उड़ते हैं लेकिन वो ज़मीन पे आते हैं, तो वो उन परिंदों की तरह इंसान भी आज़ाद घूमे, उड़े और उन्मुक्त गगन में, और उसके बाद फिर जब आए तो उसे उस आज़ादी का अनुभव हो।
हम्म।
बिल्कुल।
तो आज की आज़ादी और उस पर चर्चा को यहीं विराम देते हैं। और आप कुछ जोड़ना चाह रहे हैं क्या?
नहीं, मैं तो वही आप ही की बात को मैं थोड़ा एक लाइन उसमें और जोड़ना ये चाह रहा हूँ कि ये इससे बड़ा सिंबल आज़ादी का क्या हो सकता है कि हम सब लोग मुस्कुरा रहे हैं, हंस रहे हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल,
और ऐसी ही
और सबसे बड़ी
<laughs>
आज़ादी।
आज़ादी जो हासिल करनी है अतुल जी,
जी जी।
हाँ।
वो है अगर एक आज़ादी अगर हम हासिल कर लेते हैं कि गैर बराबरी से आज़ादी।
हाँ जी बिल्कुल।
अगर गैर बराबरी से आज़ादी मिलेगी तो संविधान निर्माताओं का जो सपना था ना, वो
हाँ, पूरा हो
वो पूरा होगा।
पूरा होगा।
जाए।
बिल्कुल
बिल्कुल ठीक वही बात मैं भी कहने वाला था कि गैर बराबरी से आज़ादी मिलनी चाहिए और हर आदमी के अंदर ये फीलिंग पैदा होनी चाहिए और कोई डर ना रहे, किसी डर में वो ना जिए, ये
जी।
बिल्कुल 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 सही कह रहे हैं।
होना चाहिए।
और अच्छी बात है कि आप इमरजेंसी का जिक्र कर रहे हैं, लेकिन वैसी हालत उत्पन्न ना हो या कोई ऐसा सोचे नहीं, ये भी आपको करने की ज़रूरत है।
हम्म।
और आज़ादी हर चीज़ से चाहिए। तो आज इस जश्न को मनाते हैं दोस्तों, और इस कार्यक्रम को यहीं समाप्त करने की इजाज़त चाहता हूँ। पॉडकास्ट की दुनिया में आप सबका आ, हमेशा की तरह स्वागत करते रहे हैं हम। आगे भी बहुत सारे अलग अलग एपिसोड पे ऐसे ही देखेंगे आप, हमारे तमाम साथी आपके साथ रहेंगे, जुड़ेंगे और अलग अलग मसलों पे हम लोग अनौपचारिक ढंग से चर्चा करते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ हमारे तमाम साथियों का, अतुल जी का, प्रशांत टंडन जी का और समीर आत्मज जी का, और साथ साथ आप तमाम दोस्त, साथी, शुभचिंतक जो इस पॉडकास्ट को।